हेलो नमस्कार साथियों, कैसे हो? मस्त होंगे, जबरदस्त होंगे। वायरल न्यूज सुबह सुबह ही एक बहुत अच्छी अपडेट लेकर आया हूं। Delhi Home Guard वालों को जैसा हमने कहा था वैसा ही हो रहा है। हमने आपसे पहले भी कहा था कि फरवरी लास्ट या मार्च फर्स्ट वीक से आपके फिजिकल प्रारंभ हो सकते हैं और इसी क्राइटेरिया को Delhi Home Guard या Delhi police ने चुना तो 24-25 फरवरी को हो सकते हैं आपके फिजिकल। नोटिस हुआ है जारी, पद रह सकते हैं खाली। पहली तो बात कितने पद खाली रह सकते हैं ये भी बता देता हूं। नई भर्ती भी आ सकती है, अगर पद खाली रहे तो नई भर्ती आएगी तो क्या होगा। आज फॉर्म की लास्ट डेट है, जो फॉर्म नहीं भर पा रहे हैं तुरंत प्रभाव से फॉर्म भर दे या पहले के वीडियो देख ले, हमने काफी प्रोसेस बता रही है, एक दिन में भी आप फॉर्म है भर सकते हो। सबसे पहले वीडियो पर नए हैं तो वीडियो को शेयर जरूर करें और जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है चैनल को सब्सक्राइब कर ले। एक न्यूज वायरल हो रही है दोस्तों, जिसमें बताया जा रहा है कि 23-24 फरवरी से Delhi Home Guard के फिजिकल प्रारंभ है। अगर ऐसा हो जाता है और ऐसा होगा तो मेरे साथियों बहुत बड़ी दुविधा की बात है कि समय नहीं मिल पाएगा और मात्र 6 मिनट में 1600 मीटर की दौड़ लड़कों के लिए और 1600 मीटर की दौड़ लड़कियों के लिए 8 मिनट में पूरी करना लगभग असंभव नजर आता है। ऐसा क्यों नजर आता है मेरे साथियों? क्योंकि अभी कुछ ही दिनों पहले Delhi police के फिजिकल हुए हैं और उनमें तो बिल्कुल 18 से 25 के बच्चे मांगे गए थे और उनसे ही फिजिकल क्रैक नहीं हो पाया, तो फिर आपकी एज तो 30 तक मांगी गई है और 20 से 30 मांगी गई है। अब फिटनेस का भी बहुत बड़ा प्रभाव पड़ता है, तो 10-12 दिन का आपके पास टाइम है। बहुत अच्छे से फिजिकल कीजिए, बहुत अच्छे से तैयारी कीजिए, अनफिट ना हो ऐसे आप अनुकूल, केवल आपको दौड़ दौड़ करनी है और दौड़ की तन मन धन से तैयारी करें। दौड़ को कैसे करें करना है इस पर मैं कल वीडियो बनाऊंगा, आप जरूर देखिएगा, वीडियो पर आइएगा। सबसे पहले मैं थोड़ा सा यहां इस नोटिस के बारे में आपको बता देता हूं। नोटिस में क्या क्या है, मुख्य चीजें मैं अपनी भाषा में समझाऊं। 23-24 से फरवरी को आपके फिजिकल होंगे, जिसमें लड़कियों को, लड़कों को 1600 मीटर की दौड़ करनी है 6 मिनट में, जबकि लड़कों को सोलह, लड़कियों को 1600 मीटर दौड़ करनी है 8 मिनट में। आपके 9 ग्राउंड निश्चित किए गए हैं जो Delhi police के देवनी से, जिनमें 6 वजीराबाद के ग्राउंड है और 3 झाड़ोदा कला के ग्राउंड है। उसमें आपको DSP, SP, head constable, constable ऐसे कुछ व्यक्तियों की नियुक्ति भी की गई है। तो मैं आपको कुछ ले चलता हूं सबसे पहले उसी नोटिस की तरफ। ये नोटिस आपको साफ-साफ दिखाई दे रहा होगा, नहीं दे रहा है तो मैं थोड़ा सा आगे ले लेता हूं। एक नोटिस और है हमारे पास है जिसको मैंने जूम करके रखा है, ये नोटिस आपको आराम से दिख रहा होगा।
इसमें साफ साफ लिखा है, स्पेशल ये जो भी बताया गया है इसका ज्यादा रामायण की बात नहीं है। इसने साफ शब्दों में कहा है कि 23-24 फरवरी को हम आपका फिजिकल स्टार्ट करने वाले हैं, जिसके लिए हमने 9 ग्राउंड निश्चित किए हैं। Delhi police के 6 ग्राउंड हैं, वो वजीराबाद वाले हैं जो पीटीएस वजीराबाद है, और 3 ग्राउंड है वो police एकेडमी झाड़ोदा कला के हैं, सिमली वह है वो है। इसके लिए डीसीपीएस 12 है, एसीपीएस 12 है, इंस्पेक्टर और सब इंस्पेक्टर 36 है और हेड कांस्टेबल 36 है। उनकी एक टीम बनाई गई है और इस टीम द्वारा इन ग्राउंडों का निरीक्षण किया जाएगा और आपके ग्राउंड टाइम पर फिजिकल चालू करवा दिए जाएंगे। They required kindly kindly confirm in regards for reading this admit card है। आपके जो फिजिकल के एडमिट कार्ड है वो लगभग 20 तारीख तक जारी कर दिए जाएंगे, 20 या 20 तारीख तक, लास्ट 20 तारीख से पहले पहले जारी कर दिया जाएगा। और ऐसा लग रहा है अगर फिजिकल होंगे तो मैं आपको बता दूं 10 से 12 दिन में आपके फिजिकल कंप्लीट करवा लिए जाएंगे। 10 से 12 दिन में आपके फिजिकल कंप्लीट करवा लिए जाएंगे। तो आपका जो एग्जाम होगा, इस एग्जाम के लिए भी भाई साहब आप हो जाओ तैयार। इस एग्जाम के लिए भी भाई साहब आप क्या हो जाओ तैयार, क्योंकि आपकी एग्जाम फिर मार्च के माह में हो सकती है। लास्ट, लास्ट मार्च में, लास्ट मार्च में या फर्स्ट अप्रैल में, अप्रैल मार्च अप्रैल में ये एग्जाम आपकी डेफिनेटली हो सकती है। तो तैयारी पर आप विशेष ध्यान दें। फिजिकल करोगे तभी आगे बढ़ोगे, तो फिजिकल मैन है तो 10-12 दिन पढ़ाई को आप होल्ड भी रख सकते हो, थोड़ा कम भी कर सकते हो, मगर फिजिकल पर आपको पूरा पूरा ध्यान है देना, क्योंकि आज 13 तारीख है, 23 तारीख से आपके फिजिकल चालू है, यानी 10 दिन का आपके पास टाइम है। लड़कियों के लिए भी, लड़कों के लिए। लड़कियों को तो ये मानो एग्जाम फाइट करना है, फिर आपको कुछ नहीं, फिर हम हैं, हम आपको एग्जाम फाइट फिजिकल करना है, एग्जाम फाइट हम करवाएंगे, फिर ये हमारी गारंटी है 100%। हम 100% मैं आपको कहता हूं गारंटी बैच चलाएंगे। क्या करेंगे? गारंटी कि आपका फिजिकल हो गया तो एग्जाम हम क्रैक करवा के देंगे, 100% गारंटी बैच चलाएंगे हम इसका, सफलता वाला ऑफलाइन बैच, वो भी दिल्ली में, वो भी दिल्ली में, कहीं आने जाने की जरूरत नहीं है, कहीं पड़ोसी राज्यों में भटकने की आवश्यकता नहीं है, सीधा सीधा दिल्ली में और इन्हीं पीटीएस क्षेत्रों के आसपास में हमने जगह देख ली है। और जैसे ही आपके फिजिकल कंप्लीट होते हैं उसके अगले दिन से ही आपकी क्लासें चालू हो जाएगी। तो अगर आपको वो क्लासें लेनी है तो एक तो वीडियो को सब बच्चों तक शेयर करें, सब बच्चों तक वीडियो को शेयर करें। हमारा ऑनलाइन कोर्स जो चल रहा है वो भी ले सकते हैं। दस हजार दो सौ पिचासी पोस्ट के लिए by study ऐप को डाउनलोड करें। गूगल प्ले स्टोर पर जाइए, by study ऐप को डाउनलोड करें और मात्र तीन सौ निन्यानवे रुपए में कोर्स खरीदिए। अगर आपसे कोर्स डाउनलोड नहीं होता है, नहीं समझ में आ रहा है, तो ये दो नंबर दिए गए हैं, इन दोनों नंबरों पर आप व्हाट्सएप मैसेज कर दें, व्हाट्सएप मैसेज कर दें या कॉल कर लें कि sir कोर्स ज्वाइन नहीं हो रहा है या कोई जानकारी चाहिए ये। और आप इस पर आपको ये लेटर चाहिए ना, ये लेटर चाहिए तो आप हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, by study, by S T U D Y, ये by study टेलीग्राम है हमारा, ये ज्वाइन कर लीजिए। इस पर मैं डाल दूंगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। By study जो चैनल का नाम है उसी नाम से, जो ऐप का नाम है उसी नाम से टेलीग्राम ग्रुप है, बस गैप नहीं देना है, वो ज्वाइन कर ले, मैं ये लेटर भी डाल दूंगा। और भी समस्या आ रही है तो इन पर व्हाट्सएप मैसेज कर दें, जो भी जानकारी चाहिए। आपका एक बात बता दूं, जो भी बच्चे वीडियो दे रहे हैं फिजिकल पास करें तो इन नंबरों पर आप मैसेज जरूर कर देना कि sir मेरा फिजिकल पास हो गया है, अब मैं क्या करूं। हम आपको उचित गाइडेंस देंगे, बहुत शानदार निर्णय देंगे। दोनों बंदों की तस्वीर आपको नजर आ रही होगी। होमगार्ड में आप लेके कितना बेहतरीन कोर्स लेकर आए हैं ये आप सभी जान रहे हैं। तो गूगल प्ले स्टोर पर जाकर आप अभी इस कोर्स को डाउनलोड कीजिए। हम देखो दोनों फॉर्मेट में देंगे, रिकॉर्डेड फॉर्मेट में भी आपको पूरा कोर्स देंगे और live क्लासों के माध्यम से देंगे, यूट्यूब के माध्यम से देंगे, पीडीएफ दे रहे हैं, टेस्ट सीरीज दे रहे हैं, टॉप मोस्ट फैकल्टी दे रहे हैं और एग्जाम तक आपका कोर्स चालू रहेगा। तो आज ही गूगल प्ले स्टोर पर जाकर by study ऐप को डाउनलोड करें और कोर्स को खरीदें। ऑफलाइन बैच की थोड़ी सी मैं परिचर्चा कर लेता हूं मेरे साथियों। ऑफलाइन बैच में हमने क्या किया है, देखो ऑफलाइन बैच की तैयारी कैसे करें। सबसे पहली बात है अनुभव बोलता है भाई साहब कंपटीशन में, और ये होमगार्ड जैसी भर्ती हमने Delhi police में हजारों बच्चों को पढ़ाकर लगाया है। तो भाई साहब होमगार्ड वाली भर्ती में तो क्या है, तैयारी के लिए आप फिजिकल फिट हो जाओ। उसके बाद मैंने ये दो नंबर लिख दिए हैं, इन दोनों नंबरों पर, इन दोनों नंबरों पर आप कॉल करके पूर्णतः जानकारी ले लेना, आपको पूर्णतः जानकारी ले लेना। पहली कंडीशन तो ये है। दूसरी कंडीशन क्या है, आप यहां थोड़ा सा ध्यान देना, तैयारी करते समय आपको वीडियो में कैसा पढ़ाया जा रहा है, क्योंकि ऑनलाइन तैयारी कर रहे हैं तो वीडियो में ऑफलाइन, ऑफलाइन है, ऑफलाइन है तो आप ये देखें इस बंदे को पढ़ाने का कितना अनुभव है। और जो इन बंदों की मैं बात कर रहा हूं ना, ये बंदे की 18 साल का एक्सपीरियंस है Delhi police को पढ़ाने का, दिल्ली वालों को पढ़ाने का 18 साल का एक्सपीरियंस है। वो एक्सपीरियंस आपके सामने झलकेगा। जो बोर्ड पे पढ़ाया जाएगा, जो रिकॉर्डेड क्लासों में पढ़ाया जाएगा, जो live क्लासों में पढ़ाया जाएगा, वहीं से पेपर छपके आने वाला है। ये मेरी गारंटी है। इतना विश्वास एक बार आपको करना पड़ेगा।
आपको छह से सात घंटे रोजाना पढ़ना है, ज्यादा आपके दिमाग पर जोर नहीं डालना है। आपको सबसे ज्यादा मैथ Reasoning पर ध्यान देना है, क्योंकि आपका स्कोर ये करवाएगी। सिलेक्शन का आधार मैथ और Reasoning होता है। Reasoning का टारगेट आपका है ना जो 20 में से 20 का होना चाहिए, मैथ का टारगेट 17 से 18 का होना चाहिए। अगर नहीं है तो हम करवाएंगे। अब रही भाई साहब gk वाले और जीएस वाले पार्ट की, तो जीएस प्लस करंट पर ज्यादा ध्यान देना है, इन पर ज्यादा ध्यान देना है, क्योंकि यहां से 20 से 22 अंक अपन यहां से अर्जित कर सकते हैं अगर अच्छे से तैयारी करें तो जीएस में। अब gk तो भाई साहब बहुत सारे पार्ट आ जाते हैं, तो gk पर आपको कम ध्यान देना है, जो पढ़ाया जाए उतने पर ध्यान देना है। प्रैक्टिस सेट पर सबसे ज्यादा ध्यान है, प्रैक्टिस, प्रैक्टिस सेट पर सबसे ज्यादा ध्यान देना है। तो हमने 25 टेस्ट पेपर लॉन्च कर रहे हैं, 25 टेस्ट पेपर लॉन्च कर रहे हैं 20 फरवरी को। कितने फरवरी को? 20 फरवरी को 25 टेस्ट पेपर लॉन्च कर रहे हैं। तो आप इनसे आप बहुत शानदार तरीके से प्रैक्टिस कर सकते हैं। जिन्होंने कोर्स ले रखा है उनके लिए फ्री है, जिन्होंने कोर्स नहीं लिया है उनके लिए इसका चार्ज निन्यानवे रुपए रहेगा। कितना रहेगा? निन्यानवे रुपए रहेगा। ये भी आप देख सकते हो। बहुत ही बेहतरीन तरीके से हम तैयारी आपको करवाएंगे। सारी चीजें देखो, ये hindi में भी आपको अगर नहीं है तो 1600 मीटर की दौड़ का उचित तरीका है, नो ग्राउंड है, है तेईस चौबीस फरवरी को ये फिजिकल है, ये आपका जो, जो hindi में है वर्जन वो कोई ज्यादा मायने नहीं रखता। तो ये 20 फरवरी तक आपके पास नोटिस आ जाएगा, तो इसकी तो ज्यादा कोई ऐसे अहमियत नहीं है, वो, वो मैंने बता दिया है, यही चीज है। तो फिजिकल आ गए हैं मेरे साथियों, बिल्कुल शानदार तरीके से तैयारी करें। ये ऑफिशियल नोटिस है, अब देखो लगभग सत्य ही मान के चल रहे हैं और सही भी है कि ये तेईस चौबीस फरवरी को आपके फिजिकल प्रारंभ हो जाएंगे। तो तैयारी बहुत अच्छे से करें। आज लास्ट डेट है, जिन्होंने फॉर्म नहीं भरा है फॉर्म भर दें और फिजिकल की तैयारी करने वाले बहुत अच्छे से तैयारी में लग जाएं, क्योंकि मुझे संभावना लग रही है कि 7 से 8 हजार लोग ही फिजिकल पास कर पाएंगे, तो पद खाली रहने की संभावना है, और पद खाली रहने की संभावना, संभावना है तो आगामी, आगामी भर्ती, आगामी भर्ती भी जल्दी आने वाली है। आगामी भर्ती भी आपको जल्दी ही देखने को मिल सकती है कि पद खाली रहेंगे तो फिर दुविधा रहेगी। इनको 10,000 से प्लस होमगार्डों की आवश्यकता थी और इतने नहीं मिले तो इनके लिए दुविधा की बात है। तो वीडियो को शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब कर दे। जो भी चीजें मैंने बता दी है ये आपको चाहिए तो मैंने एक तो नंबर दे दिया nine eight eight seven six four six zero two zero या nine three five one four eight three eight seven eight है बीच में भाई, seven eight four eight three eight, ये आपके नंबर दे दिए मैंने, अंदर भी बता दिया नंबर, तो आराम से आप इन नंबरों पर व्हाट्सएप मैसेज करके भी इसको प्राप्त कर सकते हो। ठीक है मेरे साथियों, तो आपको सारी जानकारी मेरे हिसाब से मिल गई होगी। जो भी जानकारी नोटिस के बारे में बता दिया, फिजिकल डेट भी बता दी, एग्जाम की भी अपन ने तो बात कर ली कि एग्जाम जो एग्जाम होने वाला है वो मार्च लास्ट में या अप्रैल फर्स्ट में आपको दो चार पांच दस दिन में इसका भी नोटिस देखने को मिल सकता है। जो वायरल नोटिस है उसकी सारी जानकारी आपको प्राप्त हो चुकी है। फिजिकल पर आप विशेष ध्यान दें मेरे प्यारे साथियों, अगर फिजिकल हो गया तो फिर आपके नौकरी के बल्ले बल्ले हो सकता है। ठीक है मेरे साथियों, इसी के साथ अलविदा चाहता हूं। जय हिंद, जय भारत।